Bihar एनडीए कहीं ना कहीं नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी के लिए जहां एक तरफ सत्ता का साधन है, वहीं मुकेश सहनी और जीतन राम मांझी के बयानों से इन दोनों को अपनी सरकार संकट में नजर आ रही है। आपको बता दें कि मुकेश सहनी लगातार जहां एक तरफ Bihar में सरकार का हिस्सा हैं, वहीं एक सीट उनकी घटने के बाद उनके एक विधायक की असामयिक निधन के बाद से लगातार ये चर्चा हो रही है कि भारतीय जनता पार्टी उस सीट पर अपने उम्मीदवार उतारेगी और इसकी लगभग खुलासा भी हो चुका है। अजय निषाद ने साफ तरीके से इस बात को कहा है कि वो सीट भारतीय जनता पार्टी की है और भारतीय जनता पार्टी उस पर चुनाव लड़ेगी। लेकिन इन सब से अलग जिस तरह से मुकेश सहनी Bihar का बदला उत्तर प्रदेश में लेने की कोशिश में लगे हुए हैं और उसके लिए वो ज़मीन पर उतर चुके हैं, ये बात देख करके कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की तो नींद हराम हो ही गई है। वहीं नीतीश कुमार के लिए भी ये एक बड़ा चिंता का कारण बन गया है, क्योंकि यदि मुकेश सहनी उत्तर प्रदेश में कोई भी एक्शन करते हैं तो उसका असर Bihar में होता है। और मुकेश सहनी ने साफ तरीके से कह दिया है कि उन्हें इस बात से असर नहीं पड़ता कि वो सरकार में रहें या न रहें, वो अपने समाज के आरक्षण को लेकर के हर तरह से रिजिड हैं और वो हर हाल में लेकर के ही रहेंगे। आपको बता दें कि इन सबको लेकर के जीतन राम मांझी ने भी कल बयान दिया है, जो कि बयान भारतीय जनता पार्टी के खेमे से नीतीश सरकार में मंत्री नीरज कुमार बबलू के बयान का प्रकटीकरण था। उस पर कोट करते हुए हिंदुस्तानी अवाम पार्टी की तरफ से बयान आया था कि यदि वो सरकार से हाथ खींच लें तो सारे लोग बेरोजगार हो जाएंगे और घर में बैठ करके राम राम जपने लगेंगे। अब इन सब बातों को लेकर के जिस तरह से विकासशील इंसान पार्टी विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश में लड़ने की तैयारी कर रही है और जीतन राम मांझी से मुलाकात के बाद मुकेश सहनी ने स्पष्ट कर दिया था कि वो अपने दम पर उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ेंगे और सीटें जीत करके भी आएंगे। खास करके अपने निषाद समाज के बहुल जो क्षेत्र हैं, जनसंख्या जहां लोगों की ज़्यादा है, ऐसे एक सौ पैंसठ साठ से ऊपर सीटें उन्होंने चिन्हित किया है और इनमें से बहुत सारी सीटें जो Bihar से सटी हुई हैं और वहाँ इनका समाज यानी निषाद समाज काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करता है। 403 सीटों में से जो उत्तर प्रदेश की है उनमें से एक सौ पैंसठ विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ने का फैसला मुकेश सहनी ने किया है, जिसमें से पूर्वांचल की छिहत्तर सीटों पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी उन्होंने लगभग कर ली है। आपको बता दें कि लगातार वो उत्तर प्रदेश के दौरा पर हैं और बैठकों का दौर जारी है। उन्होंने सड़क पे नाव उतार करके अपने इरादे साफ कर दिए थे और इन सब बातों को लेकर के उन्होंने यूपी में पूर्वांचल प्रांत निषाद समाज का हृदय है और उन्होंने स्पष्ट तरीके से कहा है कि निषाद समाज चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा और अपने आरक्षण के लिए वीआईपी पार्टी को कहीं ना कहीं समर्थन देगा।
इन सारी बातों को लेकर के मुकेश सहनी ने लखनऊ में छः दिनों के दौरे पर थे, जिसकी सूचना हमने आपको पहले ही दी थी, और लगातार वो कुछ ऐसे एक्ट कर रहे हैं जिससे भारतीय जनता पार्टी के भीतर खलबली मचा कर रख दी है। आपको बता दें कि अगर मुकेश सहनी इनमें से अधिकांश सीटें जीत जाते हैं या जीतने की जगह पर रहते हैं तो भारतीय जनता पार्टी को निश्चित रूप से मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। अभी चुनाव में हालांकि घोषणा नहीं हुई है, देर है, लेकिन जिस तरह से मुकेश सहनी अपनी तैयारियां कर रहे हैं और वो लगातार जिस तरह से अपनी तैयारियों को लेकर के मीडिया और अपने कार्यकर्ताओं के बीच में मुखर होकर के बात कर रहे हैं, उसने कई तरह की बातें कही है। आपको बता दें कि उन्होंने अवध के 28 और बुंदेलखंड प्रांत के 29 जो पश्चिमी प्रांत के पदाधिकारी हैं उन लोगों के साथ बैठक की और विधानसभा सीटों पर उम्मीदवारों के चयन पर काफ़ी मंथन किया। साफ तौर पे उन्होंने कहा कि 30 दिसंबर को चिन्हित विधानसभा के लिए विधानसभा प्रभारियों को मोटरसाइकिल से पार्टी के प्रचार किट के साथ रवाना कर देंगे और चुनाव की तैयारी एक तरह से समझ लीजिए कि पूरी तरह से वो कर चुके हैं। अब ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी जो कि पहले से ही मुश्किलों से घिरी हुई है और उत्तर प्रदेश चुनाव जीतना उसके लिए कितना ज़रूरी है, सरकार बनाना कितना ज़रूरी है, ये सब समझ रहे हैं, क्योंकि इस पर निर्भर करता है 2024 के परिणाम, जो कि प्रधानमंत्री के रूप में एक बार फिर से नरेंद्र मोदी को बैठाने के लिए भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है, योजनाएं बना रही है। लेकिन उस योजनाओं पर कहीं ना कहीं एक तरफ जहां मुकेश सहनी और उनके साथ के लोग मुश्किल पैदा कर रहे हैं, वहीं जब से खास करके Bihar के दो दल यानी भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार की जदयू उत्तर प्रदेश में सात चुनाव लड़ने की घोषणा की है, तब से और एग्रेसिव हो गए हैं मुकेश सहनी और जीतन राम मांझी। अब देखना होगा कि मुकेश सहनी इस पूरे मामले को लेकर के और चुनाव की तैयारियों को लेकर के क्या कुछ सामने रखते हैं और किस तरह से वो भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध अपनी रणनीति बनाते हैं। उनकी रणनीति पर बहुत कुछ असर करेगा, क्योंकि उन्होंने स्पष्ट कहा है कि Bihar से उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश में बिना उनकी पार्टी के कोई भी सरकार नहीं बनेगी, जैसे Bihar में है। और Bihar में खास करके अगर उत्तर प्रदेश में सब कुछ ठीक-ठाक नहीं रहता है, चीज़ें बिल्कुल जगह पर नहीं आती हैं, तो Bihar में भी सरकार अस्थिर हो जाएगी, इससे आप इनकार नहीं कर सकते हैं। क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन मुकेश सहनी का जिस तरह से जिद पर आ गए हैं और जिस तरह से वो तैयारियां कर रहे हैं, उसे देख करके साफ लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए तो मुश्किलें जरूर पैदा कर दी हैं और ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी का बेचैन होना, खलबली मचना लाजमी है। जुड़े रहें Bharat Live के साथ, खबरें अभी भी बहुत सारी हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी।
पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।